आज की क्लास में हम सफ़ड का हिंदी मतलब समझेंगे इसका प्रोनाउस होता है सफ़ड और सफ़ड, सफ़ड का past tense and past participle होता है यानि की इसकी second and third form होती है और इसका हिंदी मतलब होता है सहना, भुगतना, चेलना, खोना, कस्ट जेलना, सहन करना, दुख भोगना, कस्ट उठाना, बुरी तरह प्रबावित होना, सामना करना, ग्रस्त होना और पीडित होना अब इसके कुछ सिनोनियम्स जानते हैं चैसे की tolerated, hurt, abode, brogged, supported और act एकदम से नए सिनोनियम्स के वर्ड आपने आज इस वीडियो में देखे है, सीखे है तो मेरी चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और इसी वर्ड को अब हम suffered की जगा पे use करेंगे इसके कुछ sentence है जैसे की I think you have suffered enough मुझे लगता है कि तुम काफी पीडित हो चुके हो इसी तरह की और भी words meaning जानने के लिए, synonyms जानने के लिए प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और bell icon दबाना बिल्कुल दिना देखे तेंक यू